दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। Realme Narzo 30 Pro के लिए Realme ने Android 11 के stable update रोल आउट कर दिया है। जी हाँ दोस्तों, Android 11 के stable update रोल आउट कर दिया गया है। ये अपडेट आपको कैसे मिलेगी, कब मिलेगी और इसकी अपडेट वर्जन क्या होगी, क्या साइज होंगे और क्या क्या है चेंज लॉग और किन यूजर्स को इस वाले अपडेट के लिए जाना चाहिए और अगर आप पहले से Android 11 पे हैं तो ये वाला अपडेट आपको मिलेगा या फिर नहीं, सब कुछ बात करेंगे आज के इस वीडियो में। तो अपडेट करने से पहले इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों जल्दी से देख लेते हैं कि Android 11 की stable update में आपको क्या कुछ मिल जाता है और ये अपडेट कब तक आपको मिलेगी। देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो अपडेट रोल आउट किए जा रहे हैं उसके अपडेट वर्जन की सबसे पहले बात करें तो C zero three update version मिलेगी। जो यूजर्स अभी तक ओपन बीटा पे है या फिर early access पे है उनको दो सौ इकतीस एम बी की अपडेट मिलेगी जिसमें बग फिक्स किए जाएंगे। जो यूजर्स Android 11 पे पहले से हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, फिर जो लोग Android 10 पे हैं उनकी बात बाद में करेंगे। सबसे पहले नज़र डालते हैं इसके चेंज लॉग पे, क्योंकि चेंज लॉग जो है उन्हीं यूजर्स के लिए होंगे जो पहले से Android 11 पे हैं। तो अगर आप पहले से Android 11 पे हैं तो आपको इसमें बग फिक्स देखने को मिलेगा। जैसे बग फिक्स यहाँ पर अगर हम बात करें तो एक्सेसिबिलिटी मेनू से अगर आप स्क्रीन ब्राइटनेस को यहाँ पे एडजस्ट नहीं कर पाते थे तो इसको यहाँ पर फिक्स किया है। कभी-कभी कनेक्शन शेयरिंग और जो कनेक्शन और शेयरिंग पेज है उसमें आपको एयरप्लेन मोड देखती है, लेकिन कभी-कभी आपको वहाँ पर दिखाई नहीं देती थी, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया है। और साथ ही साथ कभी-कभी आपको जो है बैक बटन दिखता ही नहीं था जब आप मिनी विंडो ओपन करते होते हो। तो यहाँ पे मिनी विंडो अगर आपने ओपन किया हुआ है और बैक कर रहे हैं तो बैक की जो है ऑप्शन ही आपको नहीं मिलती थी, तो इसको यहाँ पर फिक्स किया है, यानी आइकॉन मिसिंग वाली इशू। बात करें अगर कैमरा की, तो कैमरा में अगर आप अपने कैमरा को जूम करते थे तो फोटो क्लिक करने वाली आइकॉन ही गायब हो जाती थी, यानी कि शूटिंग आइकॉन जो होती है वो गायब हो जाती थी, तो यानी कि आप शूट ही नहीं कर पाते थे। कभी-कभी ये इशू आ रही थी तो इसको भी यहाँ पर फिक्स किया है। और कभी-कभी वीडियो रिकॉर्डिंग करते हुए आपका स्क्रीन फ्रीज हो जाता था तो इसको यहाँ पर फिक्स करने की कोशिश की गई है। और साथ ही साथ जुलाई के सिक्योरिटी पैच दे दिए गए। तो वहीं पर बात करें dynamic Ram expansion की, तो जैसा कि आपने अभी देखा कि dynamic Ram expansion की फीचर के बारे में कहीं पर डिटेल्स नहीं दी गई है। इसका सीधा मतलब है कि dynamic Ram expansion की फीचर भले ही आपको इस वाले अपडेट में देखने को नहीं मिले हैं, लेकिन आने वाले अपडेट में 100% आपको DRE की फीचर देखने को मिलेगी। तो ये तो थे Android 11 पे जो यूजर्स हैं उनके लिए चेंज लॉग। अब बात करते हैं कि जो यूजर्स Android 10 पे हैं उनका क्या। तो देखिए दोस्तों, अगर आप Android 10 पे हैं ना तो आपको डायरेक्टली अपडेट मिलेगी, आपको कोई फॉर्म फिलअप करने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, कोई भी फॉर्म फिलअप नहीं करना है, बस आपको सेटिंग्स में जाके सॉफ्टवेयर अपडेट सेक्शन को अपडेट रिफ्रेश करते रहना है, आपको अपडेट मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों अपडेट मिलने के लिए टर्म एंड कंडीशंस क्या है, चलिए देख लेते हैं। दोस्तों अपडेट करने के लिए टर्म एंड कंडीशंस काफ़ी सिंपल है। आपको जो है latest update पे होना होगा, चाहे आप ए थर्टी फाइव पे हैं, ए थर्टी सेवन पे हैं या फिर ए थर्टी नाइन पे, फ़र्क नहीं पड़ता है।
stable update है, आपको मिलेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं कि जो यूजर्स एंड्रॉयड 10 पे हैं उनको कितने एमबी की अपडेट मिलेगी। तो दोस्तों साढ़े तीन जीबी की अपडेट मिलेगी और इसके लिए चेंज लॉग बताना जरूरी नहीं है, चूंकि नया यूआई होगा। एंड्रॉयड 10 से आप Android 11 पे अपग्रेड कर रहे होंगे तो आपको जो है पूरा साढ़े तीन जीबी का फर्मवेयर मिलेगा और उसमें चेंज लॉग की जरूरत नहीं है। Android 11 की सारी फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। अगर बात करें यहाँ पर दोस्तों कुछ यूजर्स को अगर ये अपडेट नहीं मिलते हैं तो इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि सारे यूजर्स को तो एक ही साथ नहीं दिए जाएंगे, बैचेज वाइज अपडेट आती है ताकि मेजर बग्स अगर हो तो वहीं पे अपडेट को रोक दिया जाए। तो इसीलिए आप जो है इस अपडेट के लिए जा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे बग्स अब भी क्लियर नहीं हुए हैं, यानी कि बग्स जो है अब भी अवेलेबल होंगे, क्योंकि बहुत सारे ऐसे डिवाइसेस हैं जिसमें दो महीने पहले stable update आई है लेकिन बग्स अब भी मिल रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि stable update आ गई है तो बग फ्री होगी, धीरे धीरे बग्स को फिक्स किया जाएगा, उसके बाद ही आपको अपडेट दिया जाएगा। हाँ, मेजर बग्स नहीं होंगे लेकिन माइनर बग्स होंगे जिससे आपको शायद फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन कैमरा जो है, जितने भी स्मार्टफोन में Android 11 stable update आई है ना, कैमरा स्टेबल बिल्कुल ही नहीं है। इसीलिए ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि अगर इन सब चीज़ों को आप इग्नोर कर सकते हैं तो आप इस अपडेट के लिए जा सकते हैं। अपडेट आने वाले दो से चार दिनों के अंदर आपके डिवाइस तक होगी, लगातार आप सॉफ्टवेयर अपडेट सेशन को चेक करते रहिएगा। तो ये थे Realme Narzo 30 Pro को मिलने वाले Android 11 stable update की जानकारी। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, आपको अपडेट मिला या फिर नहीं कमेंट सेक्शन में जरूर बताएंगे। अपडेट अगर मिल चुका है तो कैसा है डिवाइस का परफॉर्मेंस ये भी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। हम मिलेंगे किसी नई वीडियो में, हमें दीजिए इजाज़त। Thank you.